नमस्कार शिक्षक साथियों, आप सभी का मेरे इस नए वीडियो में पुनः स्वागत है। साथियों, आज हम बात करेंगे समग्र प्रगति पत्रक कक्षा एक और कक्षा दो की। तो देखिए, holistic progress card H P H P C है इसका इसका फुल फॉर्म है होलिस्टिक प्रोग्रेस कार्ड। तो जो हमें राज्य शिक्षा केंद्र मध्य प्रदेश द्वारा इस प्रकार से यह प्राप्त होगा। हो सकता है कि इस जो प्रगति पत्रक में कुछ चेंजेस भी हो सकते हैं, जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं, ये हम कक्षा एक का यहाँ पर लेकर आए हैं। तो देखिए, कक्षा एक का जो कार्ड है उसका ग्रीन कलर है, तो ग्रीन कलर का कलर कोड जो है वो कक्षा दो के लिए है। तो इस टाइप से थोड़े चेंजेस हो सकते हैं, पर लगभग 90 परसेंट इसी प्रकार से जो समग्र प्रगति पत्रक है हमारा कक्षा एक और दो का, वो इसी प्रकार से आने वाला है। तो देखिए, इस प्रकार से यह डिज़ाइनर रूप में बच्चों के लिए रहेगा। अब देखिए, यह जो प्रगति पत्रक में आइए देखते हैं कि इसे किस प्रकार से फिलअप करेंगे। तो देखिए, यहाँ दिया हुआ है विद्यार्थी का नाम, तो यहाँ पर हम विद्यार्थी का नाम लिख लेंगे। फिर है माता पिता का नाम, पिता का नाम, जन्मतिथि, अंकों में, शब्दों में जिस प्रकार से हम हर बार लिखते हैं। यहाँ पर विद्यार्थी का पासपोर्ट साइज़ का फ़ोटो भी चिपकाना है। इसके साथ ही शाला का नाम, अपने डाइस कोड शाला का, और विकासखंड, जिला, समग्र आईडी, कक्षा, कक्षा लिख लेंगे। साथ ही साथ यहाँ अनुक्रमांक, आधार क्रमांक और जाति, प्रवेश पंजी क्रमांक, इस प्रकार से सभी चीज़ हम बच्चों का और यहाँ पर भर के फिलअप कर लेंगे, जिसमें ऊंचाई, वजन और भी अन्य चीज़ें। तो इस प्रकार से यह कक्षा एक का हम एक एक विद्यार्थियों का यहाँ पर भर के तैयार कर देंगे, जो फ्रंट पेज रहेगा हमारा। अब देखिए नेक्स्ट, यहाँ पर सबसे बड़ी समझने वाली चीज़ें यहाँ पर देखिए, जो चरण एक, चरण दो, तो इस प्रकार से यह चरणों में डिवाइड है। तो देखिए चरण एक, चरण एक में देख लेते हैं। देखिए यहाँ सबसे पहले ऊपर में लिखा हुआ है दिनांक, तो हम यहाँ दिनांक डाल लेंगे। उपस्थिति तो नियमित है या हाँ, अगर हाँ है तो हाँ में टिक लगाएंगे, अगर नहीं है तो नहीं में हम लिखेंगे। तो इस प्रकार से यहाँ पर हम कर लेंगे पूर्ण इसे। इसके बाद देखिए यहाँ लिखा हुआ है चरण एक के नीचे सप्ताह एक से ग्यारह तक अंकुर अभ्यास पुस्तिका के पूर्ण होने पर अपेक्षित सीखने की प्रगति। तो देखिए यहाँ पर जो लिखा हुआ है वह हमारा जो फर्स्ट आवधिक आकलन हमने लिया है, जैसे हमने सप्ताह बारह में तीनों सब्जेक्ट का हमने लिया हुआ है, गणित का, हिंदी का और इंग्लिश का। तो हमने सप्ताह बारह में जो पहला आवधिक आकलन हमारा लिया गया है तो उसे हम यहाँ पर भर के पूर्ण करेंगे। तो देखिए यहाँ पर लिखा है विकासात्मक लक्ष्य एक, देख चलिए देखते हैं विकासात्मक लक्ष्य एक में क्या है। बेहतर स्वास्थ्य, स्वच्छता एवं भावनात्मक विकास, प्राथमिकता व्यक्तिगत देखभाल एवं जागरूकता। तो इसके अंतर्गत हम यहाँ पर जो बच्चे का जैसे निर्देश दिया हुआ है, देखिए आइए देखते हैं। फर्स्ट जो हमारा है निर्देश, देखिए शिक्षक अवलोकन के अनुसार, सॉरी के आधार पर दिए गए अधिगम कथनों पर उचित प्रक्रिया दर्ज करें। तो शिक्षक जो बच्चों की जो भी है चीज़ें, जैसे शिक्षण अवलोकन अवलोकन के पश्चात जो देखता है, जैसे यहाँ पर देखिए फर्स्ट पॉइंट है व्यक्तिगत स्वच्छता और साफ सफाई के साथ खाने की अच्छी आदतों, ठीक से बैठना, पालथी, मार्कर या डेस्क पर आदि का पालन करता है। तो इस प्रकार से यहाँ पॉइंट दिए गए हैं, देखिए चार लिखे हुए हैं यहाँ पे। तो इसमें बच्चा स्वयं कर पाता है या सहायता के साथ कर पाता है या अधिक सहायता के साथ कर पाता या पाती है। तो इसमें से जो आपको लगता है कि उस बच्चे पर लागू होता है, वह बच्चा कर पाता है या स्वयं कर पाता है, सहायता के साथ करता है, तो उसमें हम इनमें से एक में ही टिक लगाएंगे। देखिए इसी प्रकार से नेक्स्ट है, कक्षा के कामों और सहपाठी दूसरे बच्चों के साथ खेल में उत्साह के साथ भागा भागीदारी करता है या करती है। तो अगर स्वयं कर पाता है तो स्वयं में टिक लगाएंगे, अगर सहायता के साथ कर पाता है या पाती है तो उसमें हम टिक लगाएंगे इस ब्लॉक में, और अगर अधिक सहायता के साथ कर पाता है या पाती है तो हम इस ब्लॉक में। तो इस प्रकार से हम तीनों में से किसी एक ब्लॉक में टिक लगाएंगे। अब देखिए हमारा विकासात्मक लक्ष्य 2.1 दिया हुआ है, मूलभूत हिंदी भाषा एवं साक्षरता कौशल। तो देखिए यहाँ पर जो विकासात्मक लक्ष्य है हमारे, यहाँ पर 2.1, 2.2 यहाँ पर आप देख सकते हैं। फिर देखिए विकासात्मक लक्ष्य 3 आ गया, तो इसमें हम देखते हैं कि किस प्रकार से इसे पूर्ण करेंगे। अब देखिए यहाँ पर है निर्देश है, अंकुर अभ्यास पुस्तिका में दिए गए आवधिक आकलन प्रपत्र 1 के आधार पर इसे पूर्ण करें। तो देखिए मूलभूत हिंदी भाषा के लिए है ये, हिंदी भाषा और कौशल साक्षरता ना। तो इसमें हम पूर्व में सुनी गई कहानी, कविता शिक्षक को अथवा कक्षा में सुनना पाती है या पाता है, तो इसमें से हम जैसे बोल, पढ़ या लिख पाता है या पाती है तो हम इस पर टिक लगाएंगे, अन्यथा उसे खाली छोड़ देंगे। इसके बाद है बोलने, पढ़ने, लिखने की कोशिश करता है या करती है। तो इसमें देखिए यहाँ पर पूर्व में सुनी हुई कहानी, कविता शिक्षक को अथवा कक्ष में सुना पाता है, अगर सुना पाता है तो टिक लगाएंगे। और यहाँ पर है अगर कोशिश भी करता है तो टिक लगाएंगे। देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है सेकंड वाले ब्लॉक में कि बोलने, पढ़ने, लिखने की कोशिश करता या करती है, तो यहाँ पर हम टिक लगा लेंगे। अगर अधिक सहायता के साथ बोल, पढ़ या लिख पाती तो हम इन तीनों में से किसी एक में ही हम टिक लगाएंगे। यहाँ पर देखिए ये ध्यान देने वाली चीज़ है, 2.1 में विकासात्मक लक्ष्य जो हमारा 2.1 है वहाँ पे हम तीन जो हमारे ब्लॉक हैं उसमें से हम एक में ही टिक लगाएंगे। जैसे पूर्व में सुनी कहानी, कविता शिक्षक को अथवा कक्षा में सुना पाती है, तो हम एक तो बोल, पढ़, लिख पाता है या पाती है में टिक लगाएंगे, या फिर बोलने, पढ़ने, लिखने की कोशिश करता है या करती है में टिक लगाएंगे, या फिर अन्यथा अधिक सहायता के साथ बोल, पढ़, लिख पाता है या पाती है में टिक लगाएंगे। तो इस प्रकार से हम किसी एक बॉक्स में ही टिक लगाएंगे।
अब देखिए नेक्स्ट है हमारा, देखिए यहाँ पर थोड़ा सा आप देख सकते हैं इसी पार्ट में सप्ताह ग्यारह तक सीखे गए सत्रह वर्णों को पहचान कर बता पाती है। तो यहाँ पर हम देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है सत्रह लिखा हुआ है दूसरे कॉलम में आप देख सकते हैं। तो यहाँ पर सत्रह जो हमारे वर्ण दिए हुए हैं, है ना, पहला आवधिक आकलन जैसे हमने किया है बारहवें महीने में, तो जो सत, हमारे सत्रह वर्ण दिए थे इसमें से बच्चे ने जितने बताया है उसे हम यहाँ पर लिख देंगे। अगर नहीं बताया है वो लिख पाता है तो हम इस पे टिक लगाएंगे ये यहाँ पे, या और देखिए यहाँ पे जो अधिक सहायता के साथ बोल पढ़ लिख पाता है या पाती है जो लिखा हुआ है, तो उसमें सत्रह जो देख रहे हैं आप नीचे साइड में लिखे हुए हैं दोनों, तो ये हट सकते हैं, ये हटेंगे ही क्योंकि हमें तीनों में से किसी एक में ही टिक लगाना है। और अगर यहाँ पर जैसे बीच वाला बॉक्स में जो सत्रह सत्रह लिखा हुआ है ये ठीक है, ये सही है, तो ये रहेंगे और ये जो लास्ट वाले हैं वो हट सकते हैं। इस तरह से इसमें और भी सुधार हो सकते हैं इस अपने जो प्रोग्रेस कार्ड में। अब देखिए नेक्स्ट है हमारा विकासात्मक लक्ष्य टू पॉइंट टू मूलभूत अंग्रेजी भाषा एवं साक्षरता कौशल। तो देखिए इसमें है ये इंग्लिश सब्जेक्ट से संबंधित है। जिस प्रकार से हमने आवधिक आकलन जो हमारा बारह लिया है हमने अंग्रेजी में, तो उसे हम यहाँ पर फिलअप कर देंगे उस बच्चे के अकॉर्डिंग के हमारे जो चारों कौशलों पर है। देखिए लिसनिंग, स्पीकिंग, रीडिंग और राइटिंग, तो इस प्रकार से हम हमारे जो हमने बारहवें सप्ताह में आवधिक आकलन लिया है तो इस प्रकार से हम तीनों में से किसी एक बॉक्स में टिक करेंगे जिसके अंतर्गत छा, छात्र आता है। तो देखिए इस प्रकार से हम भरेंगे भरेंगे यहाँ पे। चलिए अब नेक्स्ट देखते हैं। देखिए विकासात्मक लक्ष्य तीन हमारा दिया हुआ है, मूलभूत संख्या ज्ञान और गणित कौशल। तो यह गणित क्या जो हमने आवधिक आकलन किया है बारहवें सप्ताह में, तो इसमें भी हम इसी प्रकार से लिख देंगे। देखिए बीस तक की संख्याओं को मूर्त रूप से चित्रों से वस्तुओं को गिनना गिनता है या गिनती है, तो स्वयं कर पाता है या सहायता के साथ कर पाता है या अधिक सहायता के साथ कर पाता है या पाती है, तो हम इन तीनों बॉक्स में से किसी एक बॉक्स में टिक लगा लेंगे। तो इस प्रकार से यह हमारा प्रथम चरण पूर्ण हो जाएगा। अब देखिए ये प्रथम चरण और ये सेकंड चरण हमारा दिया हुआ है। अब देखिए नेक्स्ट देखते हैं जो हमारा सेकंड चरण है तो वह हमारे सेकंड आवधिक आकलन पे डिपेंड करेगा। देखिए थोड़ा यहाँ पे ये चरण टू, जिस प्रकार से हमने चरण एक भरा है सेम, बस कुछ नहीं रहेगा। हमारा जो सेकंड हमने आवधिक आकलन लिया है सप्ताह अठारह में जैसे हमने हिंदी और गणित का लिया है और सप्ताह उन्नीस में हमने अंग्रेजी विषय का लिया है, तो यहाँ पर इसी प्रकार से हम जो सेकंड आवधिक आकलन के आधार पर हम यहाँ पे फिलअप कर देंगे। तो जैसे हमने चरण एक में सप्ताह जो हमारा आवधिक आकलन था, पहला आवधिक आकलन हमने लिया है सप्ताह बारह में, और उसी प्रकार से हम चरण दो, जो दो में जो दूसरा आवधिक आकलन आ जाएगा हमारा, उसकी सारी जानकारी हम फिलअप कर देंगे। चरण तीन में हमारा जो आवधिक आकलन तीन हमने लिया है वो भर देंगे। और इसके बाद है चरण चार। देखिए यहाँ पे चरण चार में जैसे गणित और हिंदी और अंग्रेजी विषय में जो हमारा लास्ट वाला आवधिक आकलन है उसकी जानकारी हम यहाँ पे यहाँ पर इसी प्रकार से जैसे हमने चरण एक में बताया यहाँ पर फिल कर देंगे। अब देखिए नेक्स्ट देखते हैं बच्चे की प्रगति के संबंध में शिक्षक की टिप। अब देखिए यहाँ ध्यान देने वाली बात और है, यहाँ पर हमने हमारे तीनों विकासात्मक लक्ष्य जो हमने लिए हैं, करे हैं ऊपर, और चरण, प्रथम चरण, द्वितीय चरण, तृतीय चरण और चतुर्थ चरण जो हमने यहाँ पर ऊपर जो फिलअप किया है, तो उसके अनुसार हमें शिक्षक को टिक, टिप देना है। जैसे देखिए यहाँ लिखा है बच्चे की प्रगति के संबंध में शिक्षक की टिप। तो देखिए टिप्पणी के आधार पर यहाँ पर नीचे लिखा भी हुआ है कि हम टिप्पणी किस किस प्रकार से दे सकते हैं। तो देखिए टिप्पणी के लक्ष्यवार उदाहरण, तो यहाँ पर आप उदाहरण स्वरूप भी लिखे हुए हैं आपके सामने। तो इस प्रकार से हमें हर चरण में यहाँ पर टिप देना है। तो देखिए टिप, टिप्पणी के लक्ष्यवार उदाहरण देख लेते हैं। स्वास्थ्य, ये देखिए स्वास्थ्य, व्यक्तिगत स्वच्छता, भोजन संबंधी अच्छी आदतों तथा सकारात्मक और सहयोगात्मक पहल के साथ सामूहिक कार्यों अथवा खेलों में सक्रिय रूप से प्रतिभाग करता है या करती है। तो इस प्रकार से हमें जो भी हम टिप देंगे बच्चे को वह सकारात्मक होनी चाहिए हमारी, और जो हमने जो भी एक्टिविटी कराई है या भोजन से संबंधित, स्वास्थ्य संबंधित जो भी चीज़ें हैं उसे हम यानी खेलों में सक्रिय रूप से भागीदारी करता है, ये इस प्रकार से इन्हें सकारात्मक हम टिप देंगे बच्चों को। तो यहाँ पर हम इस प्रकार से हमारे विकासात्मक लक्ष्य एक में, विकासात्मक लक्ष्य दो में, विकासात्मक लक्ष्य तीन में हम प्रत्येक चरण के अनुसार यहाँ पे टिप दे देंगे। अब देखिए उसी पेज में नेक्स्ट है बच्चे के कौशलों में वृद्धि के संबंध में पालक की टिप, उपयुक्त विकल्प पर सही का निशान लगाएं। तो देखिए यहाँ पर ध्यान देने वाली बात एक और है कि शिक्षक अपनी मर्जी से किसी भी प्रकार की टिप पर यहाँ पर सही का निशान नहीं लगाएंगे। यहाँ पर पालक की पूर्ण रूप से मतलब भागीदारी होना चाहिए। जब तक पालक ना बोले कि हाँ मेरा बच्चा मतलब इस बहुत सुधार हुआ है या कुछ सुधार हुआ है या अधिक अभ्यास की आवश्यकता है, तो यह पालक पर ही पूरी तरह से डिपेंड होना चाहिए कि पालक को क्या लगता है कि उसके बच्चे ने प्रोग्रेस कितना किया है। तो इस प्रकार से पालक के अनुसार ही हमें यहाँ पर टिप, यहाँ पर राइट टिक करना है या पालक से ही करवाना है राइट टिक। तो इस प्रकार से, और अगर पालक की अन्य कोई जो है टिप होगी तो देखिए यहाँ नीचे लिखा हुआ है पालक द्वारा अन्य कोई अन्य टिप्पणी, तो यहाँ पर पालक अपनी अनुसार जो भी उसे लगता है यहाँ पर टिप्पणी लिख सकता है। तो इस प्रकार से, और लास्ट में यहाँ पर पालक के हस्ताक्षर और दिनांक लिख देंगे, शिक्षक के हस्ताक्षर दिनांक सहित, और यहाँ पर प्रधानाध्यापक हस्ताक्षर दिनांक सहित। तो इस प्रकार से यह हमारा जो कक्षा एक का प्रगति पत्रक है, जिसे H P L holistic progress card नाम दिया गया है, इस प्रकार से हम भर के पूर्ण कर लेंगे। साथ ही अभी भी हम कह रहे हैं कि इसमें और भी सुधार हो सकते हैं, क्योंकि लगभग पर ये लगभग नाइन्टी परसेंट तो इसी प्रकार से रहेगा, बस कलर को लेकर कुछ थोड़े मोड़े चेंजेस आ सकते हैं, या जैसे हमने बताया था यहाँ पे कि जैसे यहाँ पर सत्रह सत्रह दोनों में लिखे हुए हैं, तो इसमें से लास्ट वाला जो है हमारा अधिक सहायता के साथ बोल या पढ़ लिख पाती है तो यहाँ का सत्रह ये हट सकता है, क्योंकि बीच वाला जो वर्ण है, जितने वर्ण लिखे हुए हैं तो यहाँ पर ये इसी प्रकार से रहेगा। तो साथियों, अगर यह वीडियो आपको पसंद आया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, क्योंकि ऐसी ही महत्वपूर्ण जानकारी हम आप सभी के लिए लेके आते रहते हैं। धन्यवाद।